Hello friends, welcome to e learning classes. Friends, आज है 18 September 2020 और 18 September के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सारे क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे वीडियो में। पीडीएफ आपको मिल जाएगी इसकी टेलीग्राम पर, टेलीग्राम से जाकर ज्वाइन हो जाएँ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें जिससे कि सारी लेटेस्ट वीडियोस आपको मिलती रहें। चलो शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर पहला है, हाल ही में किसने कृषि क्षेत्र में सुधार के उद्देश्य से आवश्यक वस्तु विधेयक 2020 को मंजूरी दे दी है? तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अभी कृषि क्षेत्र में सुधार के लिए तीन विधेयक पास किए गए हैं, जिसमें से दो में <clears throat> बिल्कुल मंजूरी मिल चुकी है और इसका आंसर होगा दोस्तों ए, लोकसभा। लोकसभा से मंजूरी मिल चुकी है 2020 में। तो कृषि क्षेत्र में सुधार के उद्देश्य से कुछ संशोधन किए गए हैं आवश्यक वस्तु विधेयक, तो इसका आंसर होगा ए। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पहला, लोकसभा में इसको पास करा लिया गया है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ भी है, सत्र के पहले दिन विधायकों की झड़ी, विपक्ष के विरोध के बीच कृषि सुधारों से जुड़े तीन बिल पेश, जिसमें से दो लोकसभा में पास भी हो चुके हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखो क्वेश्चन नंबर पहला। देखो लोकसभा के बारे में मैं हमेशा से बताता रहा हूँ <clears throat> कि लोकसभा की स्थापना जो हुई थी वो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ बावन पर को हुई थी, 1952। जबकि भारत में पहले आम चुनाव जो हुए थे वो 1951 में हुए थे, उन्नीस सौ इक्यावन में हुए थे। उसके बाद लोकसभा की स्थापना की गई थी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और लोकसभा के पहले जो अध्यक्ष बने थे उनका नाम था जीवी मावलंकर। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। हाल ही में पेटीएम <clears throat> फर्स्ट गेम ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? पेटीएम फर्स्ट गेम ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है दोस्तों option number C Sachin Tendulkar को। किसको बनाया है? सचिन तेंदुलकर को पेटीएम फर्स्ट गेम ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अब देखो यहाँ पर पेटीएम की बात की जाए तो पेटीएम की जो स्थापना हुई थी ये 2010 में हुई थी। कब हुई थी? 2010 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नोएडा में इसका हेडक्वार्टर है। और इस टाइम पर इसके जो सीईओ हैं, और जो सीईओ हैं वही कौन है, इसके अध्यक्ष भी हैं। तो याद रखोगे इनका नाम है विजय शेखर शर्मा, विजय शेखर शर्मा, ठीक है। इसके सीईओ और अध्यक्ष दोनों यही हैं। जैसे देखोगे यहाँ पर लिखा हुआ है, पेटीएम फर्स्ट गेम के ब्रांड एम्बेसडर बने सचिन तेंदुलकर, 300 करोड़ का करेगी निवेश। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन, याद रखोगे सचिन तेंदुलकर को इसका ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है। क्वेश्चन नंबर तीन पर आते हैं दोस्तों। हाल ही में यूरोमनी अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन। <clears throat> यूरोमनी अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर होगा इसका बी, आदित्यपुरी। किसको सम्मानित किया गया है? आदित्यपुरी। अब देखो आदित्यपुरी के बारे में आप जानते होंगे, ये H D F C bank के सीईओ हैं। ठीक है, कौन है? H D F C bank के या महाप्रबंधक भी बोल सकते हो आप इनको। <clears throat> आदित्यपुरी है। मैं जब भी कराता हूँ क्वेश्चन में इनके बारे में आपको बताता हूँ। अब देखो इसमें जैसे लिखा हुआ है, आदित्यपुरी को यूरोमनी द्वारा 2020 के लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। सम्मानित एचडीएफसी बैंक के प्रबंधक निदेशक आदित्यपुरी को यूरोमनी अवार्ड्स ऑफ एक्सीलेंस 2020 द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। उन्हें भारत के एक विश्व स्तरीय बैंक के निर्माण के आ, उनके कौशल के लिए सम्मानित किया गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर याद रखोगे आप। लाइफ टाइम अचीवमेंट कौन से वाला है? यूरोमनी द्वारा जो दिया गया है। आते हैं नेक्स्ट, देखोगे ये लिख, ये हैं आदित्यपुरी जो प्रबंधक महानिदेशक हैं H D F C bank के। H D F C bank के प्रबंधक निदेशक आदित्यपुरी को यूरोमनी अवार्ड्स, ये वही चीज़ लिखी हुई है, तो इसमें बस याद रखना है आपको आदित्यपुरी के बारे में। क्वेश्चन नंबर चार है, हाल ही में किसने ए आई सी टी ई के बारह सदस्यों को पहले A I C T C Visvesvaraya best teacher 2020 से सम्मानित किया है? तो देखो ए आई सी टी ई के 12 सदस्यों को, 12 टीचर्स को A I C T Visvesvaraya best teacher award से किसने सम्मानित किया है? तो आंसर होगा इसका डी, रमेश पोखरियाल निशंक। किसने किया है? रमेश पोखरियाल निशंक ने इनको सम्मानित किया है <clears throat> A I C A I C T Visvesvaraya teachers award से। तो क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार का आंसर क्या है? डी है। तो याद रखो क्वेश्चन नंबर चार में आंसर डी है। क्वेश्चन नंबर पांच पे आते हैं। हाल ही में किसने प्राचीन भारतीय संस्कृति का अध्ययन करने के लिए सोलह सदस्य समिति का संगठन गठन किया है? तो देखोगे अभी हाल ही में सोलह सदस्य समिति का गठन किया गया है प्राचीन भारतीय संस्कृति का अध्ययन करने के लिए, और ये किया किसने है? ऑप्शन नंबर सी है, केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय। किसने किया है? केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर है सी, केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने प्राचीन भारतीय संस्कृति के अध्ययन के लिए सोलह सदस्य समिति का गठन किया है। देखो केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के जो मंत्री हैं उनका नाम है प्रहलाद सिंह पटेल। प्रहलाद सिंह पटेल ये मंत्रालय का नाम है इसका। जैसे कि देखोगे इसमें लिखा हुआ भी है, प्राचीन भारतीय संस्कृति का अध्ययन करने के लिए सोलह सदस्य समिति गठित पटेल। जैसे लिखा, केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल ने सोमवार को संसद को सूचित किया है कि सरकार ने करीब बारह साल पहले बारह हजार साल पहले भारतीय संस्कृति के उद्भव और विकास का अध्ययन करने के लिए विशेष समिति का गठन किया है। तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको भी आप याद रखोगे। क्वेश्चन नंबर छह है, हाल ही में सदाशिव राव जी का निधन, ये पूरा नाम है सदाशिव राव जी पाटिल का निधन हुआ है, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो क्वेश्चन नंबर छह, और वो क्षेत्र कौन सा था उनका? Option number A, cricketer. Sadashiv Raoji Patil, ये कौन थे? क्रिकेटर थे, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। मैं इनकी एक पिक्चर दिखा देता हूँ। ये थे सदाशिव रावजी पाटिल, जो एक क्रिकेटर थे। देखो बैट भी रखे इनके पीछे, तो इनकी डेथ हो चुकी है, ठीक है। आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में जापान का नया प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट होगा कि जापान का नया प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है। तो आंसर होगा इसका बी, योशिहिडे सुगा। योशिहिडे सुगा को जापान का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है, क्योंकि शिंजो आबे ने अपना इस्तीफा दे दिया था स्वास्थ्य कारणों के चलते, तो उनकी जगह पर अब जो प्रधानमंत्री बनाया गया है योशिहिडे सुगा को बनाया गया है। अब देखो जापान की अगर बात करें तो जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो है। क्या है? टोक्यो है। और यहाँ की करेंसी क्या है? येन है, ठीक है। और प्रधानमंत्री मैंने बताई दी योशिहिडे सुगा है। आगे आते हैं, देखोगे इनकी एक पिक्चर मैं दिखा देता हूं आपके लिए। ये है योशिहिडे सुगा, जिनको बनाया गया है जापान का प्रधानमंत्री। तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, शिंजो आबे की जगह ली है इन्होंने, शिंजो आबे की जगह पर ये बनाए गए हैं। आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में किस राज्य के द्वारा ई फाइलिंग उपभोक्ता प्रणाली को शुरू किया गया है? ई फाइलिंग उपभोक्ता प्रणाली को शुरू किस राज्य ने किया है? तो आंसर होगा इसका ए, दिल्ली सरकार ने इसको शुरू किया है। दिल्ली सरकार ने ई फाइलिंग उपभोक्ता प्रणाली को शुरू किया है। अब देखो दिल्ली के बारे में बात करें तो दिल्ली के सीएम कौन है? केजरीवाल हैं, केजरीवाल। और डिप्टी सीएम कौन है यहाँ पर? मनीष सिसोदिया। और यहाँ पर उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजाल। कौन है? अनिल बैजल, बैजाल कर दो या बैजाल, ठीक है। आगे इसमें लिखा हुआ भी है, जैसे दिल्ली में सीएम केजरीवाल ने ई फाइलिंग उपभोक्ता शिकायत का किया उद्घाटन, कि जो उपभोक्ता हैं वो अपना इंटरनेट के माध्यम से अपनी फाइल को सबमिट कर सकते हैं। तो इसी का उद्घाटन किसने किया है? अरविंद केजरीवाल ने किया है कि उनकी शिकायतें ऐसे भी सुनी जाएंगी। आगे आओ क्वेश्चन नंबर नौ पर, हाल ही में भारत, इजराइल और किस देश ने मिलकर 5G तकनीकी विकसित करने का फैसला लिया है? तो देखो भारत, इजराइल और कौन सा देश है जिसने 5G तकनीक विकसित करने का फैसला लिया है? तो आंसर होगा इसका सी, अमेरिका। भारत, इजराइल और अमेरिका, इन तीनों ने 5G तकनीक विकसित करने का फैसला लिया है। तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर।
ट्रंप यहाँ के राष्ट्रपति हैं, अमेरिका के तो सभी जानते हो, न्यूयॉर्क यहाँ की राजधानी है, डॉलर यहाँ की करेंसी है, सभी जानते हो ये सारी बातें। आगे इसमें देख लोगे, जैसे लिखा हुआ है 5G network पर भारत, अमेरिका और इजराइल कर रहे मिलकर काम। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर याद रख लेना, भारत, इजराइल और अमेरिका तीन देश हैं जो 5G विकसित करेंगे मिलकर। आगे आओ, क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में एरो इंडिया 21 का तेरहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? एरो इंडिया 21 का तेरहवां संस्करण आयोजित किया जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी बेंगलोर। कहां पर किया जाएगा? बेंगलोर में एरो इंडिया 21 का तेरहवां संस्करण आयोजित किया जाएगा। ये होता क्या है एक्चुअल में कि जो एरोप्लेन होते हैं उनका यहाँ पर एक तरीके से कहा जाए तो एग्जीबिशन होता है, ठीक है, उनको दिखाया जाता है। सारी कंपनीज अपने अपने एरोप्लेन्स दिखाती हैं, लोग देखने के लिए आते हैं, वहाँ पर टिकट्स वगैरह भी बचती हैं, एक तरीके से मेला होता है ये। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो इसका तेरहवां संस्करण है इस बार। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, फरवरी 2021 में बेंगलोर में तेरह तेरहवां एरो इंडिया ट्वेंटी वन आयोजित किया जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो यहाँ पर यही सारी चीज़ें होती हैं कि उनकी सेरेमनी टाइप की एक तरीके से यहाँ पर होती है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर, देखो इसमें लिखा हुआ है डिटेल्स में, एरो के तेरहवें संस्करण में भारत ट्वेंटी वन में आयोजित किया जाना निर्धारित है। वायुसेना स्टेशन येलाहंका बेंगलोर कर्नाटक से 3 से 7 फरवरी 2021 को रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने एरो इंडिया 21 एरो इंडिया के लिए वेबसाइट की शुरुआत की है। एशिया की सबसे बड़ी है एरो शो और विमानन प्रदर्शनी उन्नीस सौ छियानवे के बाद से बेंगलोर में द्विवार्षिक रूप से आयोजित की जाती है। ये याद रखना, वही बता रहा था कि एरो शो होते हैं एक तरीके से। क्वेश्चन नंबर 11 है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने भारत का सबसे बड़ा पिगरी मिशन लॉन्च किया है? पिगरी मिशन अभी भारत का सबसे बड़ा किसने लॉन्च किया है? आंसर होगा इसका सी, मेघालय ने। किसने किया है? मेघालय ने भारत का सबसे बड़ा पिगरी मिशन लॉन्च किया है। बात मेघालय की है तो मेघालय की राजधानी क्या है? शिलांग है। क्या है? शिलोंग यहाँ की राजधानी है। यहाँ के सीएम कौन है? कोनार्ड संगमा है। कोनार्ड संगमा, संगमा यहाँ के सीएम है। और यहाँ के गवर्नर कौन है जो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए? सत्यपाल मलिक। ठीक है, सत्यपाल मलिक यहाँ के गवर्नर रहेंगे, तो काफी इंपॉर्टेंट है। आगे इसमें लिखा हुआ भी है, मेघालय द्वारा सरकार द्वारा 209 करोड़ रुपए के कुल परिव्यय वाला भारत का सबसे बड़ा पिगमी, पिगरी मिशन लॉन्च किया गया है। इसे मेघालय पशुधन उद्यम उन्नति सोसाइटी के तत्वाधान में और राष्ट्रीय सलाहकार विकास निगम द्वारा वित्त पोषित किया जा रहा है। इस मिशन का मुख्य उद्देश्य तीन वर्षों में 150 करोड़ रुपए के पोर्क वार्षिक आयात को कम करना है।
पिगरी मिशन के माध्यम से राज्य में किसानों को ब्याज मुफ्त ऋण प्रदान किया जाएगा। राज्य सरकार किसानों को ऋण लेने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए ब्याज का भुगतान करेगी। पिगरी का मतलब होता है यहाँ पर वो पिग से रिलेटेड है, ठीक है ना, आप जानते हो पॉर्क पिग, ठीक है ना, उससे रिलेटेड ये मिशन है। आगे आओ क्वेश्चन नंबर बारह है, हाल ही में जारी नौवहन मंत्रालय ने समुद्री क्षेत्रों के विवादों को दूर करने के लिए कौन सा मंच शुरू किया है? तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। नौवहन मंत्रालय ने विवाद समुद्री क्षेत्रों को दूर, समुद्री क्षेत्रों के विवाद को दूर करने के लिए कौन सा मिशन लॉन्च किया है? तो आंसर होगा इसका बी, सरोद स्पोर्ट्स। कौन सा किया है? सरोद स्पोर्ट्स मिशन लॉन्च किया है नौवहन मंत्रालय ने। किसने किया है? नौवहन मंत्रालय ने। क्वेश्चन नंबर बारह और क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर है बी, काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह है, हाल ही में किसे वुशु विश्व चैंपियन 2019 में गोल्ड मेडल प्रदान किया गया है? वुशु विश्व चैंपियन 2019 में गोल्ड मेडल मिला है आ, पूनम खत्री को। किसको मिला है? पूनम खत्री को। ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। तेरहवें क्वेश्चन का आंसर डी सही है। पूनम खत्री को वुशु विश्व चैंपियन 2019 में गोल्ड मेडल मिला है। जैसे कि देखोगे इसमें लिखा हुआ है पूनम खत्री की सिल्वर 2019 वुशु वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड पर अपग्रेड किया। तो ये है पूनम खत्री जिनको गोल्ड मिला है। पहले इन्होंने सिल्वर जीता था और अपग्रेड करके अब उन्होंने क्या जीता है, फिर गोल्ड मेडल को जीता है। तो किसमें जीता है? वुशु वर्ल्ड चैंपियनशिप में इन्होंने ये जीता है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे क्वेश्चन नंबर इसका आंसर। जैसे लिखा हुआ है इसमें मार्शल आर्टिस्ट पूनम खत्री जिन्होंने विश्व विश्व चैंपियन में रजत पदक जीता था, अब उन्हें स्वर्ण पदक के लिए उन्नत किया जा रहा है। ईरान के मरियम हाशमी द्वारा अपना डोप परीक्षण विफल करने के बाद उनका पदक अपग्रेड हो गया है। मरियम ने पिछले साल अक्टूबर में इस चैंपियनशिप में महिला सांडा प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता था। उनसे फाइनल में पूनम को 75 किलोग्राम वर्ग में हराया था, जो चाइना से आयोजित हुई थी। तो एक बात याद रखनी है कि ये वुशु जो होता है मार्शल आर्टिस्ट हैं, मार्शल के क्षेत्र में दिया जाता है, बाहर वाले क्षेत्र में, ठीक है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह है, हाल ही में भारत सरकार ने बैंकों को उधार कर बैंकों को उधारकर्ताओं को राहत देने के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति बनाई है? तो बैंकों के उधारकर्ताओं को राहत देने के लिए सरकार ने किसकी अध्यक्षता में समिति बनाई है? आंसर होगा इसका डी, राजीव महर्षि। किसकी अध्यक्षता में बनाई है? राजीव महर्षि। राजीव महर्षि की अध्यक्षता में सरकार ने बैंक उधारकर्ताओं को राहत देने के लिए समिति बनाई है। अब देखो राजीव महर्षि के बारे में आप पहले से ही जाने हुए कैग के अध्यक्ष रह चुके हैं, ठीक है। अभी कौन है कैग के अध्यक्ष?
मुर्मू। कौन है? मुर्मू, क्या नाम है उनका पूरा? गिरीश चंद्र मुर्मू। पूरा नाम क्या है? गिरीश चंद्र मुर्मू है। तो उन्हीं की जगह पर बने हैं राजीव महर्षि की जगह पर गिरीश चंद्र मुर्मू कैग के अध्यक्ष बने हैं। लेकिन अब इनकी अध्यक्षता में एक बैंक से जिन्होंने उधार लिया है उनको राहत देने के लिए एक समिति बनाई है। देखो दिखा देता हूं मैं इनके बारे में। लिखा जैसे लिखा है यहाँ पर, भारत सरकार ने बैंक उधारकर्ताओं को राहत देने के लिए आकलन के लिए गठित की समिति, ये है राजीव महर्षि जिनकी मैंने पिक्चर लगाई है। आगे लिखा है इसमें है कौन कौन? राजीव महर्षि भारत के पूर्व सीजीए, जैसे मैंने बोला था आपको, रविंद्र एच ढोलकिया पूर्व प्रोफेसर आईआईएम अहमदाबाद और भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति के पूर्व सदस्य भी हैं, और बी श्रीराम पूर्व प्रबंधक निदेशक भारतीय स्टेट बैंक और आईडीबीआई बैंक के हैं। तो ये तीन लोग इसमें शामिल हैं समिति के अंदर, याद रखना तीनों के नाम, राजीव महर्षि, रविंद्र एच ढोलकिया और वी श्रीराम। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र में सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में किस समुदाय के आरक्षण पर रोक लगा दी है? तो देखो अभी सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र में आ, सरकारी नौकरी और शैक्षणिक संस्थानों आ, में कौन से समुदाय को लेकर आरक्षण पर रोक लगाई है? तो आंसर होगा इसका बी, मराठा। मराठा समुदाय को जो आरक्षण मिलता था शैक्षणिक संस्थानों में, इंस्टीट्यूशंस में और नौकरियों में, उस पर रोक लगा दी है अभी सुप्रीम कोर्ट ने। तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे कि यहाँ पर रख, लिखा हुआ है, मराठा समुदाय को आरक्षण देने के महाराष्ट्र सरकार के कानूनों पर सुप्रीम कोर्ट ने लगाई रोक। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे इसको। जैसे इसमें लिखा हुआ है, जस्टिल, जस्टिस एल एन राव की अध्यक्षता वाली तीन जजों की बेंच ने यह मामला बड़ी संविधान पीठ को सौंपा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जिन्होंने 2018 के कानून के का पहले लाभ लिया उन्हें परेशान नहीं किया जाएगा। तो जो 2018 से पहले लाभ ले चुके हैं उनके अलावा जिनको भी लाभ अब मिल रहा है उन पर यह कानून काम नहीं करेगा। तो याद रखो क्वेश्चन नंबर इसका भी आंसर आप मराठा है। टुडे क्वेश्चन है दोस्तों, आ, कमेंट बॉक्स में आंसर करना है सभी को। आ, हाल ही में कार्मिक मंत्रालय ने विश्व बैंक का कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर करोगे आप कमेंट बॉक्स में, फटाफट फटाफट से आंसर करो, वीडियो को शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़ाओ। चलो दोस्तों आंसर करो इसका कमेंट बॉक्स में। Tata bye bye.